Hello friend, welcome to my channel Shivam mobile tech plus. Friend, ये vivo का Y12s है जिसमें FRP lock लग गया है। तो आप देख सकते हैं इसमें FRP lock लग गया है, मतलब Google account lock लग गया है। तो फ्रेंड, आज मैं इसका FRP bypass करके आपको दिखाऊंगा, तो मेरे वीडियो को देखते रहिए एंड तक, लास्ट तक।
तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। सबसे पहले हम लोग यहाँ इंग्लिश लैंग्वेज सेलेक्ट करेंगे। तो यहाँ पर इंग्लिश लैंग्वेज पहले से ही सेलेक्ट किया हुआ है। यहाँ नीचे स्टार्ट पे टैप करेंगे। अब यहाँ कंट्री इंडिया सेलेक्ट किया हुआ है, नेक्स्ट कर देंगे। यहाँ से एग्री करेंगे। अब यहाँ पर एक वाईफाई नेटवर्क कनेक्ट कर लेंगे। फ्रेंड, अगर आपके घर में कोई दूसरा फ़ोन है तो उसमें हॉटस्पॉट स्टार्ट करके इस फ़ोन से एक वाईफाई नेटवर्क कनेक्ट कर ले ताकि इस फ़ोन पे इंटरनेट चालू रहे। अगर आपके घर में कोई दूसरा फ़ोन नहीं है तो आप इस फ़ोन में सिम कार्ड लगा के भी नेट चला सकते हैं। फिलहाल हम लोग यहाँ पर एक वाईफाई नेटवर्क कनेक्ट कर ले रहे हैं। ये वाईफाई नेटवर्क का password मांग रहा है, password डाल दे रहे हैं और वाईफाई नेटवर्क कनेक्ट कर ले रहे हैं। देखिए कनेक्ट हो रहा है, हो गया और ऑटोमेटिक आगे बढ़ गया। अब यहाँ पर अगला ऑप्शन आने में एक दो मिनट लगेगा, तब तक हम लोग को वेट करना है। फ्रेंड, अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लग रहा है तो मेरे वीडियो को लाइक कर दे। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और आपने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिएगा, ताकि जब भी मैं ऐसे नई वीडियो लेकर आऊँ तो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। फ्रेंड, इसके अलावा मेरे चैनल पर आपको मोबाइल से जुड़े बहुत सारे वीडियो मिल जाएंगे जिससे आप अपने मोबाइल का प्रॉब्लम का सोल्यूशन आसानी से और सरल तरीका से कर सकते हैं। जिसके लिए आपको मेरे चैनल पेज पर जाना होगा, वहाँ पर आपको प्ले लिस्ट मिलेगा। प्ले लिस्ट में जाए आपको बहुत सारे वीडियो मिल जाएंगे। वीडियो को देखकर अपने फ़ोन का प्रॉब्लम सॉल्व करें। फ्रेंड, अब यहाँ पर अगला ऑप्शन आ गया है। यहाँ नीचे डोंट कॉपी आपको दिख रहा होगा, इस पर टैप कर देंगे। यहाँ थोड़ा सा वेट करेंगे। अब यहाँ पे पैटर्न lock मांग रहा है। फ्रेंड, यहाँ पर वही पैटर्न lock मांग रहा है जो इस फ़ोन में लास्ट टाइम यूज हुआ था। अगर आपको पता है तो यहाँ पे ड्रॉ करें, आपका फ़ोन यहीं से आगे खुल जाएगा। पर वो पैटर्न lock मुझे पता नहीं है तो क्या करेंगे, देखिए यहाँ लिखा हुआ है use my Google account insta, इस पर टैप कर देंगे। ये यहाँ से आगे बढ़ जाएगा। अब थोड़ा सा वेट करेंगे। अब यहाँ पे जीमेल आईडी मांग रहा है। फ्रेंड, यहाँ पर वही जीमेल आईडी मांग रहा है जो इस फ़ोन में लास्ट टाइम यूज हुआ था। देखिए यहाँ ऊपर में लिखा हुआ है वेरीफाई योर account. अगर आपको जीमेल आईडी password पता है दोस्तों तो यहाँ पे डालें, लॉगिन करें, आपका फ़ोन यहीं से आगे खुल जाएगा। पर वो जीमेल आईडी password मुझे पता नहीं है। यहाँ देखिए lock का सिंबल बना हुआ है और नेक्स्ट करने से आगे नहीं बढ़ेगा। तो चलिए आज मैं इसका Google account Bypass करके आपको दिखाता हूँ। तो उसके लिए अब हम लोग क्या करना है, बैक आ जाना है। पूरा बैक आ जाएंगे, पूरे स्टार्ट मेन्यू में आ जाएंगे जहाँ से हम लोग शुरू किए थे। ठीक है, आ गए। अब यहाँ पे सबसे पहले हम लोग टॉलबैक को स्टार्ट कर लेंगे। तो टॉलबैक को स्टार्ट करने के लिए क्या करना होगा, वॉल्यूम अप बटन और वॉल्यूम डाउन बटन दोनों को एक साथ प्रेस करना है। चलिए प्रेस कर देते हैं। जैसे प्रेस करेंगे यहाँ पर इस तरह से आ जाएगा। यहाँ लिखा हुआ है टर्न ऑन, इस पर टैप कर देंगे। ठीक है, उसके बाद फिर से हम लोग वॉल्यूम अप बटन और वॉल्यूम डाउन बटन दोनों को एक साथ प्रेस करके रखेंगे। जैसे प्रेस करके रखेंगे हमारे फ़ोन पे टॉलबैक ऑन हो जाएगा। देखिए टॉलबैक यहाँ ऑन हो चुका है। अब क्या करेंगे, यहाँ डिस्प्ले पे एल बनाएंगे। ठीक है, अब यहाँ पर सबसे नीचे में आपको दिख रहा होगा सेकंड लास्ट में टॉलबैक setting, इस पर टैप करेंगे, डबल टैप करेंगे। अब यहाँ पर थोड़ा सा नीचे आएंगे, यहाँ पर आपको दिखेगा ब्रैली कीबोर्ड, इस पर टैप करेंगे, डबल टैप करेंगे। अब यहाँ सबसे ऊपर में लिखा हुआ है सेटअप ब्रैली कीबोर्ड, इस पर टैप करेंगे, डबल टैप करेंगे। यहाँ setting दिख रहा है, इस पर टैप करेंगे।
डबल टैप करेंगे। अब यहाँ पर सेकंड नंबर में लिखा हुआ है टॉल बैक ब्रैली कीबोर्ड, इस पर टैप करके इसे स्टार्ट कर लेंगे। टैप करेंगे, डबल टैप करेंगे, उसके बाद यहाँ ओके पे टैप करेंगे, डबल टैप करेंगे। इतना हो जाने के बाद हम लोग टॉल बैक को ऑफ कर लेंगे। तो टॉल बैक को ऑफ करने के लिए क्या करना होगा, वॉल्यूम अप बटन और वॉल्यूम डाउन बटन दोनों को एक साथ प्रेस करके रखना है। चलिए प्रेस कर देते हैं। जैसे प्रेस करेंगे टॉल बैक डिसेबल हो जाएगा। हो गया। अब यहाँ पे क्या करेंगे, सिंपली हम लोग बैक आ जाएंगे, पूरा बैक आ जाएंगे स्टार्ट मेनू में जहाँ से हम लोग शुरू किए थे। आ गए। अब यहाँ से हम लोग स्टार्ट पे टैप करेंगे, नेक्स्ट करेंगे और एग्री करेंगे। वाईफाई नेटवर्क कनेक्ट है इसलिए यहाँ से आगे बढ़ गया, पर हम लोग को वाईफाई नेटवर्क में जाना है। तो क्या करेंगे, यहाँ पर हम लोग एक बार बैक आएंगे। चलिए बैक आ जाते हैं। तो वाईफाई नेटवर्क में आ गए हैं। अब यहाँ सबसे नीचे में लिखा हुआ है सी ऑल वाईफाई नेटवर्क, इस पर टैप करेंगे। यहाँ सबसे नीचे में आपको दिखेगा ऐड न्यू नेटवर्क, इस पर टैप करेंगे। ठीक है, उसके बाद यहाँ पर कीबोर्ड खुल गया। यहाँ कीबोर्ड का सबसे नीचे में स्पेस दिख रहा है, इसको हम लोग सिलेक्ट करके रखेंगे। जैसे सेलेक्ट करेंगे इस तरह से खुल जाएगा। यहाँ पर आपको दिख रहा होगा टॉल बैक बार्ली कीबोर्ड, इस पर टैप करेंगे। उसके बाद यहाँ पर ऊपर में लिखा हुआ है turn on in accessibility setting, ऊपर वाले पे टैप करेंगे। चलिए टैप कर देते हैं। उसके बाद यहाँ पे इस तरह से खुल जाएगा। यहाँ सबसे ऊपर में आपको दिख रहा है एसेसिबिलिटी मेनू, इस पर टैप करके उसके बाद यहाँ एसेसिबिलिटी मेनू शॉर्टकट है, इसे हम लोग स्टार्ट कर देंगे। चलिए टैप करके स्टार्ट कर लेते हैं। यहाँ अलाउ करेंगे, उसके बाद यहाँ गेट इट करेंगे। तो देख सकते हैं यहाँ पर एसेसिबिलिटी मेनू शॉर्टकट का आइकॉन बन गया है। ठीक है, अब क्या करेंगे, इस पर हम लोग टैप करेंगे। यहाँ पे इस तरह से खुल जाएगा। यहाँ असिस्टेंट दिख रहा है, इस पर टैप करेंगे तो हम लोग के सामने में Google असिस्टेंट खुल जाएगा। उसके बाद यहाँ कीबोर्ड दिख रहा है, इस पर टैप करके यहाँ पर नेक्स्ट कीबोर्ड पे टैप करेंगे। चलिए टैप कर लेते हैं। अभी हम लोग यहाँ पर लिखेंगे ओपन Youtube. चलिए फटाफट हम लोग यहाँ लिख लेते हैं ओपन Youtube. चलिए फटाफट हम लोग यहाँ लिख लेते हैं ओपन Youtube. ओपन Youtube लिखने के बाद हम लोग सर्च कर देंगे। चलिए लिख लिए, अब हम लोग सर्च कर देंगे तो यहाँ पर हम लोग के फ़ोन का Youtube खुल जाएगा। देखिए Youtube खुल चुका है और ऑटोमेटिक यहाँ पर इस फ़ोन का ब्राउज़र भी खुल गया। अब हम लोग यहाँ बॉक्स में टिक करेंगे, एग्री करेंगे तो देख सकते हैं vivo ब्राउज़र खुल गया है। ठीक है, अब क्या करेंगे, यहाँ ऊपर में टैप करेंगे। अब हम लोग यहाँ पे लिखेंगे V N R O M, V M ROM लिख दिए। अब सर्च कर देंगे तो यहाँ पे सबसे ऊपर में आपको वी एम रोम का वेबसाइट दिखा रहा है, इस पर टैप कर देंगे तो हम लोग के सामने में वी एम रोम का वेबसाइट खुल जाएगा। थोड़ा सा वेट करेंगे तो देख सकते हैं वी एम रोम का वेबसाइट खुल चुका है। अब क्या करेंगे, यहाँ पर थोड़ा सा नीचे आएंगे, यहाँ पर आपको दिखेगा setting, उसके सामने दिखेगा ओपन। इस setting के सामने जो ओपन दिख रहा है इस पर टैप कर देंगे। जैसे टैप करेंगे यहाँ पर अलाउ मांगेगा, अलाउ कर देंगे। अब हम लोग के फ़ोन का मेन setting खुल गया। देखिए ये setting है हम लोग के फ़ोन का। अब क्या करेंगे, यहाँ नीचे आ जाएंगे, यहाँ सबसे नीचे लिखा हुआ है अबाउट फ़ोन, इस पर टैप करेंगे तो यहाँ पर आपको फ़ोन का मॉडल दिखाएगा Y12s, ठीक है। अब इसका एंड्रॉयड वर्जन क्या है थोड़ा सा नीचे आके देख लेते हैं। यहाँ एंड्रॉयड वर्जन दिखा रहा है 11 है, ठीक है। और यहाँ पर कुछ नहीं करना है, एक बार बैक आएंगे। अब यहाँ पर सेकंड लास्ट में देखिए लिखा हुआ है सिस्टम, इस पर टैप करेंगे। उसके बाद यहाँ पर reset ऑप्शंस दिख रहा है आपको, इस पर टैप करेंगे।
उसके बाद यहाँ पर reset ऑल setting दिख रहा है तीसरे नंबर में, इस पर टैप करेंगे। उसके बाद यहाँ reset ऑल setting पे टैप करेंगे, फिर से reset ऑल setting पे टैप करेंगे। ठीक है, अब हमारा फ़ोन जो है वो reset हो जाएगा और थोड़ी देर के लिए रिबूट मोड में चला जाएगा। तो हम लोग को वेट करना है जब तक हमारा फ़ोन खुद ब खुद स्टार्ट ना हो जाए। फ्रेंड, मैं अपने वीडियो थोड़ा सा भगा दे रहा हूँ ताकि यह वीडियो ज़्यादा लंबा ना हो, पर आपको जितना भी समय लगेगा वेट करना है। फ्रेंड, अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लग रहा है तो मेरे वीडियो को लाइक कर दे। अगर आप मेरे चैनल पर नए नए आए हैं और आपने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन भी दबा दीजिएगा, ताकि जब भी मैं ऐसे नए वीडियो लेकर आऊँ तो उसका नोटिफिकेशन जो है आपको सबसे पहले मिल जाए। फ्रेंड, इसके अलावा मेरे चैनल पे आपको मोबाइल से जुड़े बहुत सारे वीडियो मिल जाएंगे, जिससे आप अपने मोबाइल का प्रॉब्लम का सोल्यूशन आसानी से और सरल तरीका से कर सकते हैं। जिसके लिए आपको मेरे चैनल पेज पे जाना होगा, वहाँ पर आपको प्लेलिस्ट मिलेगा। प्लेलिस्ट में आपको बहुत सारे वीडियो मिल जाएंगे। वीडियो को देखें और अपने फ़ोन का प्रॉब्लम सॉल्व करें। दिक्कत आने पर आप मुझे कमेंट्स भी कर सकते हैं। फ्रेंड, मैं इस वीडियो को थोड़ा सा भगा दिया हूँ, अब हमारा मोबाइल खुल जाएगा। ठीक है, खुल गया। अब हम लोग यहाँ नेक्स्ट करेंगे, मतलब यहाँ स्टार्ट पे टैप करेंगे। अब यहाँ पर थोड़ा सा वेट करेंगे। अब यहाँ से भी नेक्स्ट करेंगे, यहाँ से एग्री करेंगे। ठीक है, अब यहाँ पर फिर से हम लोग वाईफाई नेटवर्क कनेक्ट कर लेंगे, जिस तरह से हम लोग किए थे। तो चलिए फिर से हम लोग वाईफाई नेटवर्क कनेक्ट कर लेते हैं। तो ये वाईफाई नेटवर्क पे मैंने टैप कर दिया है और इसका password हम लोग डाल रहे हैं। password डाल के इसे हम लोग कनेक्ट कर लेते हैं। देखिए कनेक्ट हो गया और यहाँ से ऑटोमेटिक आगे बढ़ गया, पर हम लोग को यहाँ से आगे नहीं जाना है, हम लोग को यहाँ से बैक हो जाना है। तो चलिए अब हम लोग क्या करेंगे, बैक हो जाएंगे। तो बैक बटन दबा के बैक हो जाते हैं, बैक हो जाएंगे, पूरे स्टार्ट मेनू में आ जाएंगे जहाँ से हम लोग शुरू किए थे। ठीक है, आगे अब हम लोग यहाँ फिर से टॉल बैक को स्टार्ट कर लेंगे। तो टॉल बैक को स्टार्ट करने के लिए वॉल्यूम अप बटन और वॉल्यूम डाउन बटन दोनों को एक साथ प्रेस करके रखना है। चलिए प्रेस कर देते हैं। अब यहाँ पर टर्न ऑन दिख रहा है, इस पर टैप कर देंगे। फिर से वॉल्यूम अप बटन और वॉल्यूम डाउन बटन दोनों को एक साथ प्रेस करके रखना है। चलिए प्रेस कर देते हैं। जैसे प्रेस करेंगे हमारे फ़ोन पे टॉल बैक स्टार्ट हो जाएगा। अब हम लोग यहाँ डिस्प्ले पे एल बनाएंगे। चलिए एल बना लेते हैं। उसके बाद यहाँ टॉल बैक setting दिख रहा है, इस पर टैप करेंगे, डबल टैप करेंगे। उसके बाद यहाँ नीचे बर्ली कीबोर्ड दिख रहा है, इस पर टैप करेंगे, डबल टैप करेंगे। यहाँ ऊपर सेटअप बर्ली कीबोर्ड दिख रहा है, इस पर टैप करेंगे, डबल टैप करेंगे। यहाँ setting दिख रहा है, इस पर टैप करेंगे, डबल टैप करेंगे। उसके बाद यहाँ पर सेकंड नंबर में दिख रहा है टॉल बैक बर्ली कीबोर्ड, इस पर टैप करके इसे स्टार्ट कर देंगे। यहाँ ओके करेंगे। ठीक है, इतना करने के बाद टॉल बैक को ऑफ कर लेंगे। तो वॉल्यूम अप बटन और वॉल्यूम डाउन बटन दोनों को एक साथ प्रेस करेंगे फिर से। चलिए प्रेस कर देते हैं। तो यहाँ पर टॉल बैक डिसेबल हो गया। ठीक है, अब क्या करेंगे, बैक आ जाएंगे, पूरा बैक आ जाएंगे स्टार्ट मेनू में आ गए। अब हम लोग यहाँ पर फिर से स्टार्ट पे टैप करेंगे, नेक्स्ट करेंगे, एग्री करेंगे। वाईफाई नेटवर्क कनेक्ट है इसलिए ये यहाँ से आगे बढ़ गया है, पर हम लोग को वाईफाई नेटवर्क में जाना है तो यहाँ से हम लोग बैक आ जाएंगे। तो देख सकते हैं वाईफाई नेटवर्क में आ चुके हैं। अब यहाँ नीचे सी ऑल वाईफाई नेटवर्क पे टैप करेंगे। यहाँ सबसे नीचे ऐड न्यू नेटवर्क दिख रहा है, इस पर टैप करेंगे। ठीक है, यहाँ कीबोर्ड खुल गया। यहाँ नीचे कीबोर्ड का स्पेस पे सेलेक्ट करके रखे रहेंगे।
अब यहाँ पर टॉल बैक बर्ली कीबोर्ड दिख रहा है, इस पर टैप कर देंगे। उसके बाद यहाँ सबसे ऊपर में turn on in accessibility setting, इस पर टैप कर देंगे। अब यहाँ पर एसेसिबिलिटी मेनू को टैप करेंगे और यहाँ एसेसिबिलिटी मेनू शॉर्टकट दिख रहा है, इसे स्टार्ट कर लेंगे। चलिए टैप करके स्टार्ट कर लेते हैं। यहाँ अलाउ करेंगे, यहाँ गेट इट करेंगे। ठीक है, अब यहाँ एसेसिबिलिटी मेनू शॉर्टकट का आइकन बन चुका है, इस पर टैप करेंगे। अब यहाँ एसेसिबिलिटी पे टैप करेंगे तो Google असिस्टेंट खुल जाएगा। अब यहाँ कीबोर्ड दिख रहा है, इस पर टैप करेंगे। अब यहाँ नेक्स्ट कीबोर्ड दिख रहा है नीचे वाला, इस पर टैप करेंगे। ठीक है, अब हम लोग यहाँ पर लिखेंगे ओपन Youtube. चलिए फटाफट हम लोग यहाँ पर ओपन Youtube लिख लेते हैं। ओपन Youtube लिख के हम लोग सर्च कर देंगे। चलिए सर्च कर देते हैं तो हम लोग को फ़ोन का Youtube खुल जाएगा। पर यहाँ पर Youtube update मांग रहा है, तो क्या करेंगे, अब हम लोग बैक आ जाएंगे। ठीक है, अब हम लोग यहाँ Google असिस्टेंट में आ चुके हैं। यहाँ पर आपको दिख रहा होगा माइक, माइक का आइकॉन दिख रहा होगा, उस पर टैप कर देंगे और बोलेंगे ओपन setting, ओपन setting. पर यहाँ पर ओपन setting बोलने के बाद भी इस फ़ोन का setting नहीं खुला, तो क्या करेंगे, यहाँ Google सर्च दिख रहा है आइकॉन, इस पर टैप कर देंगे। उसके बाद यहाँ पर Google सर्च खुल जाएगा, यहाँ ऊपर में टैप करेंगे। यहाँ पर पहले से जो लिखा हुआ उसे हम लोग कटिंग कर देते हैं। अब यहाँ पर हम लोग लिखेंगे क्रोम। चलिए फटाफट हम लोग यहाँ पर लिख लेते हैं क्रोम। क्रोम जैसे ही लिखेंगे यहाँ पर नीचे में आपको क्रोम का आइकॉन शो कर रहा है, इस पर टैप कर देंगे। ठीक है, तो हम लोग के सामने में क्रोम ब्राउजर खुल गया। यहाँ नीचे एक्सेप्ट एंड कंटिन्यू पे टैप करेंगे। उसके बाद यहाँ नो थैंक्स करेंगे। ठीक है, क्रोम ब्राउजर खुल गया। अब यहाँ Google सर्च पे टैप करेंगे और यहाँ पे लिखेंगे V N R O M, V M ROM लिख दिए। अब सर्च कर देंगे तो यहाँ पे सबसे ऊपर में आपको वी एम रोम का वेबसाइट दिखाने लगेगा, इस पर टैप कर देंगे तो हम लोग के सामने में वी एम रोम का वेबसाइट खुल जाएगा। ठीक है, खुल गया। अब यहाँ पे क्या करना है, ध्यान से देखिए। अब यहाँ थोड़ा सा नीचे आएंगे। नीचे आने के बाद यहाँ पर आपको दिखेगा स्क्रीन स्मार्ट lock, उसके सामने दिखेगा ओपन। ठीक है, स्क्रीन स्मार्ट lock, उसके सामने जो ओपन दिख रहा है उस पर टैप कर देंगे। चलिए टैप कर देते हैं। जैसे टैप करेंगे हम लोग के सामने में इस तरह से खुल जाएगा। यहाँ सबसे ऊपर में लिखा हुआ है प्रोटेक्ट योर फ़ोन। यहाँ पहला नंबर में लिखा है पैटर्न, सेकंड में लिखा है पिन, थर्ड में लिखा है password और लास्ट में लिखा है not now. तो हम लोग क्या करना है, किसी भी एक पे टैप करके यहाँ पर नया पिन lock सेट करना है। तो चलिए हम लोग यहाँ पर पिन lock पे टैप कर देते हैं। जैसे टैप करेंगे यहाँ पर ऊपर में लिखेगा सेट स्क्रीन lock. तो यहाँ पर हम लोग कोई भी एक नया password lock क्रिएट करेंगे, मतलब सेट कर लेंगे। तो चलिए हम लोग यहाँ पर एक कोई भी एक नया password lock सेट कर लेते हैं। क्या सेट करेंगे, वन टू थ्री फोर। ठीक है, नेक्स्ट करेंगे। अब यहाँ पर देखिए ऊपर में लिख रहा है री एंटर योर पिन। फिर से हम लोग वन टू थ्री फोर डालेंगे, one two three four confirm करेंगे। ठीक है, अब यहाँ पर स्क्रीन lock सेट हो चुका है। यहाँ पर एस I am इन पे टैप कर देंगे, उसके बाद यहाँ गेट इट पे टैप कर देंगे। ठीक है, इतना करने के बाद हमारे फ़ोन पे स्क्रीन lock लग चुका है। अब हम लोग बैक आ जाएंगे, पूरे स्टार्ट मेनू में आ जाएंगे जहाँ से हम लोग शुरू किए थे। चलिए फटाफट हम लोग बैक आ जाते हैं।
ठीक है, आ गए। अब हम लोग को यहाँ पर स्टार्ट पे टैप करना है, नेक्स्ट करना है, एग्री करना है। यहाँ पर वाईफाई नेटवर्क पहले से ही कनेक्ट है, इसलिए यहाँ से आगे बढ़ गया। उसके बाद यहाँ पर इस तरह से आ जाएगा, यहाँ नीचे डॉन कॉपी पे टैप करना है। अब यहाँ पर password lock मांग रहा है। फ्रेंड, यहाँ पर पहले पैटर्न lock मांग रहा था जब इस फ़ोन में lock लगा हुआ था। अब हम लोग यहाँ पर password lock सेट कर दिए हैं, तो यहाँ पर password lock मांग रहा है। तो चलिए हम लोग वही password lock डाल देते हैं जो हम लोग सेट किए हैं। तो हम लोग कौन सा password lock सेट किए हैं, 1234। तो चलिए हम लोग यहाँ डाल देते हैं 1234, इंटर कर देते हैं। तो देख सकते हैं password lock ले लिया, यहाँ से आगे बढ़ गया है। अब यहाँ थोड़ा सा वेट करेंगे, थोड़ा वेट करेंगे। अब यहाँ पर जीमेल आईडी साइन इन करने बोल रहा है, पर हम लोग को साइन इन नहीं करना है। यहाँ नीचे स्किप दिख रहा है, इस पर टैप करके स्किप कर देंगे। चलिए टैप कर देते हैं। उसके बाद यहाँ भी स्किप करेंगे, यहाँ थोड़ा सा वेट करेंगे। अब यहाँ मोर पे टैप करेंगे, एक्सेप्ट करेंगे, यहाँ से भी नेक्स्ट कर देंगे। उसके बाद यहाँ सबसे ऊपर वाले ऑप्शंस पे अनटिक कर देंगे और ओके कर देंगे। अब यहाँ पर थोड़ा सा वेट करेंगे। फ्रेंड, अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लग रहा है तो मेरे वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। अगर आप मेरे चैनल पर नए नए आए हैं और आपने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी दबा दीजिएगा, ताकि जब भी मैं ऐसे नए वीडियो लेकर आऊँ तो उसका नोटिफिकेशन जो है आपको सबसे पहले मिल जाए। फ्रेंड, इसके अलावा मेरे चैनल पे आपको मोबाइल से जुड़े बहुत सारे वीडियो मिल जाएंगे, जिससे आप अपने मोबाइल का प्रॉब्लम का सोल्यूशन आसानी से और सरल तरीका से कर सकते हैं। जिसके लिए आपको मेरे चैनल पेज पे जाना होगा, वहाँ पर आपको मिलेगा प्लेलिस्ट। प्लेलिस्ट में जाए आपको बहुत सारे वीडियो मिल जाएंगे। वीडियो को देखिए और अपने फ़ोन का प्रॉब्लम सॉल्व करें। दिक्कत आने पर आप मुझे कमेंट्स भी कर सकते हैं। अब यहाँ पर नेक्स्ट करेंगे, उसके बाद यहाँ स्किप करेंगे। यहाँ पर भी नीचे में आपको दिख रहा होगा स्किप, उस पर टैप कर देंगे। ठीक है, congratulation your phone is ready. ठीक है, अब हम यूज नाउ पे टैप कर देंगे। जैसे टैप करेंगे हमारा फ़ोन जो है वो खुल जाएगा। यहाँ पर टिक करेंगे, एग्री करेंगे। तो फ्रेंड, इसी तरह से हम लोग इस फ़ोन का Google account Bypass करते हैं। तो देख सकते हैं हमारा फ़ोन अब खुल चुका है। तो फ्रेंड, आपको मेरा वीडियो कैसा लगा कमेंट्स में टाइप करके ज़रूर बताइएगा और जाते जाते मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और बेल आइकन भी दबा दीजिएगा। वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। Thank you.